हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ने वाले हैं class six knowing our numbers chapter 1 NCERT, इसकी exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो इसमें आपको क्वेश्चन दिया है फिल इन दी ब्लैंक्स। अगर हमने पिछली वाली वीडियो में इंट्रोडक्शन पार्ट कंप्लीट किया था इसका, तो वहाँ पे मैंने ये सारी आपको international number system and Indian number system दोनों बताए थे कि किस तरीके से उससे उन्हें डिनोट किया जाता है। तो उसी के बेस पर आज की एक्सरसाइज होने वाली है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके इसमें बताता है, ये बताना है 10 lakh equal to 10,000, means ये कितने 10,000 के इक्वल होगा, 1 लाख की वैल्यू कितने 10,000 के इक्वल होगी। तो 1 लाख को अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये मैंने आपको यहाँ पर सिस्टम बताया था, 0 ones place 10 100 1000 10,000 and lakh. Okay, अब मैं अगर 1 लाख लिखना चाहूँ तो 1 लाख, ये मैंने 1 लाख लिख लिया, तो 1 लाख के पीछे कितने जीरो हैं, 1 2 3 4 5। और 10,000 को अगर मैं यहीं से लिखना चाहूँ तो 10,000 को कैसे लिखा जाता है, 10 1 2। ओके, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नंबर ऑफ जीरो कितने हैं, 1 2 3 4 5। यहाँ पर नंबर ऑफ जीरो कितने हैं, 1 2 3 4, ओनली 4 हैं। तो मीन्स हमें यहाँ पर एक जीरो और लेके आना है, तो ये 5 इस हिसाब से इसके जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये 4 जीरो की जगह पर क्या हो जाएंगे, 5 जीरो हो जाएंगे। तो it means क्या है कि 1 लाख हमारा किसके इक्वल होता है, ten thousand, ten, ten thousand के इक्वल होता है। I hope आपको इजीली समझ में आ गया होगा। आप देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। तो 1 मिलियन अगर हमें लिखना हो तो 1 मिलियन कैसे लिखा जाता है, 1 2 3 एंड 1 2 3, इस तरीके से इसमें लगता था। तो इसमें कितने जीरो हैं, 1 2 3 एंड 1 2 3, 6 है हमारे पास। और यहाँ पर अगर मैं 100,000 को लिखना चाहूँ, हंड्रेड थाउजेंड, 100,000 के लिए कितने जीरो आते हैं, 1 2 3। तो यहाँ पर नंबर ऑफ जीरो चेक करके देख लीजिए, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6। यहाँ पे है 6, नंबर ऑफ जीरो कितने 6, यहाँ पर नंबर ऑफ 5 कितने 5। तो एक जीरो फिर हमें यहाँ पे इंक्रीज करना है। तो जीरो इंक्रीज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस नंबर को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर value fill in the blank में क्या आ जाएगी, 10 आ जाएगी। It means हमारे कहने का मतलब यह है कि 1 मिलियन किसके इक्वल होता है, 10 100,000 के इक्वल होता है, 10 100,000, तो 100,000 के इक्वल होता है। सो स्टूडेंट्स ये है सी पार्ट, जहां पर हमने इक्वल करना है 1 करोड़ को इक्वल करना है मिलियन के इक्वल, 1 मिलियन के इक्वल। तो मैंने 1 करोड़ यहाँ पर लिख के देखा तो इसमें नंबर ऑफ जीरो काउंट किए मैंने 1 2 3 4 5 6 7, 7 नंबर ऑफ जीरो यहाँ पर हमारे पास हैं। और 1 मिलियन मैंने लिख के देखा तो 1 2 3 4 5 6, यहाँ पर मेरे पास कितने number of zero equal to 6। तो मीन्स क्या करना पड़ेगा, एक जीरो यहाँ इंक्रीज करना होगा, यहाँ एक जीरो इंक्रीज करना होगा। It means मुझे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, 10 से मल्टीप्लाई करना होगा। तो इस तरीके से ये सी पार्ट भी हमने इसका कंप्लीट कर लिया। अब इसके जो रिमेनिंग दो, दो टू पार्ट हैं उनको भी हम कर लेते हैं।
So students हमें डी पार्ट में करना है वन करोड़ इक्वल टू टेन लाख। तो वन करोड़ मैंने आपके यहाँ पे लिख के दिखाया कि वन करोड़ के लिए हमें वन के पीछे कितने जीरो लगाने होते हैं, seven zero, three four five six seven, seven zero है मेरे यहाँ पर वन करोड़ के पीछे। और टेन लाख मैंने यहाँ पे लिख के देखा, ये टेन है, ये लाख के लिए हमें कितने जीरो लगाने पड़ते हैं, one two three four five lakh के लिए हमें फाइव जीरो लगाने होते हैं। और नंबर ऑफ जीरो कितने हो गए, फाइव एंड सिक्स, और यहाँ पे कितने हैं, सेवन। तो यहाँ पे एक जीरो कम है, तो इसे किससे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, हमें टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन आ जाएगी। इसी तरीके से वन मिलियन, वन मिलियन लिख लिया, वन मिलियन में कितने जीरो होते हैं, number of zero six, and one lakh में कितना होता है नंबर ऑफ जीरो फाइव, तो वन जीरो फिर यहाँ पर कम है, तो इसे इक्वल करने के लिए हमें क्या करना होगा, टेन से मल्टीप्लाई करना होगा। I hope आपको इजीली ये समझ में आ गया होगा। आप करते हैं इसी एक्सरसाइज का question number two. So student question number two is, हमें क्या करना है, इन क्वेश्चंस को न्यूमरल फॉर्म में लिखना है और इसमें जो प्लेस जो कॉमास वैल्यू जो हम लगाते हैं उसको हमने इसमें प्लेस करना है कि कॉमा कैसे हम इसमें अप्लाई करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है seventy one lakh seventy five thousand three hundred seven. तो ये इसे हमने किसमें लिखना है, न्यूमरस फॉर्म में लिखना है। तो देखिए मैंने ये यहाँ पर इसका जो सीरीज होता है वो लिखा हुआ है ones ten hundred thousand ten thousand lakh and ten lakh, ten lakh तक है तो मैंने इसको लिख लिया। तो ये seventy three lakh, seventy three lakh means क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा इस पे seventy three lakh seventy five thousand, seventy five thousand भी आ गया हमारे पास, seventy five thousand three hundred, hundred पे थ्री एंड सेवन, सेवन में टेंस में कोई वैल्यू नहीं है और सेवन हमारे पास ये आ गया। और इसमें अगर हमें कॉमा की बात आती है तो कॉमा मैंने आपको बताया था कि आफ्टर हंड्रेड यहाँ पर लगता है, फर्स्ट कॉमा यहाँ लगता है, देन सेकंड कॉमा हमारे पास क्या लगता है टू आफ्टर टू नंबर्स, इस तरीके से हमारा इसमें कॉमा भी लग जाएगा। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। ओके, I hope आप इजीली से समझ गए होंगे। इसी तरीके से आपका जो बी पार्ट है, बी पार्ट में कहता है nine crore five lakh forty one, nine crore five lakh forty one, nine crore means crore में हमें कितना लिखना है, five, nine crore sorry, five lakh, five lakh means ten lakh में कुछ नहीं है, फाइव लाख है। Okay, five lakh forty one, forty one means ये आ रहा है हमारा टेन एंड वन पे। ओके, और सारी वैल्यू यहाँ पे क्या जाएंगी, जीरो, इस तरीके से। तो यहाँ पे कॉमा लगाने के लिए वही आफ्टर हंड्रेड एक कॉमा यहाँ पे, सेकंड कॉमा यहाँ आफ्टर टू ये, तो इस तरीके से इसका आंसर हमारे पास हो जाएगा। ये हमारे पास क्या इसका आंसर है। Okay, now C part is seven crore, seven crore fifty two lakh, fifty two lakh Twenty one thousand twenty one thousand three hundred three two. तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। उसका कॉमा कैसे लग जाएगा? यूँ इस तरीके से कॉमा लग जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके रिमेनिंग पार्ट भी जल्दी से कर लेते हैं। सो स्टूडेंट अब डी पार्ट हमारे पास है fifty eight million four hundred twenty three thousand two hundred two. इसे हमने देखिए मिलियन में आपको दिया हुआ है, इट मीन्स आपके पास कौन सा है, इंटरनेशनल सिस्टम है। अभी तक सारे क्वेश्चन हम इंडियन सिस्टम से कर रहे थे, अब हमारे पास ये इंटरनेशनल सिस्टम का है। तो 58 मिलियन, तो सबसे पहले मैं लिखता हूँ 58 मिलियन। तो आफ्टर मिलियन आपको अगर याद हो तो इसके बाद इसमें कितने, कितने डिजिट आती हैं, one two three four five six, six digit इसके बाद और आएंगी। अब ये थोड़ा सा इस वाले पोर्शन को आप एक साथ पढ़िए, 423, तो ये 423 ये लास्ट वाला नहीं है, 423 पूरा कंप्लीट पढ़ेंगे। थाउजेंड, थाउजेंड वाली प्लेस पे कौन सी है, 423, ये थाउजेंड वाली प्लेस पे है। और उसके बाद हमारे पास है 202, 202। और इसमें इंटरनेशनल जो सिस्टम होता है उसमें कॉमास क्या होता है, इंडियन सिस्टम से थोड़ा अलग होता है। फर्स्ट स्टेप तो सेम होता है, बट उसके बाद इंडियन सिस्टम में हम आफ्टर टू नंबर यहाँ पर कॉमा लगाते हैं, बट यहाँ पर आफ्टर थ्री नंबर हम क्या लगाते हैं, यहाँ पे कॉमा लगाते हैं। तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। Okay, last part is twenty three lakh thirty thousand ten, twenty three lakh twenty three thirty thousand, thirty thousand ten, it means एक जीरो ये आ जाएगा हमारे पास। और यहाँ पर कॉमा कौन सा सिस्टम है, लैख मीन्स हमारा इंडियन सिस्टम है, तो इंडियन सिस्टम से हम क्या करेंगे, आफ्टर थ्री, आफ्टर हंड्रेड, आफ्टर टू, ये हमारे पास का आंसर आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स, आज हमने किया exercise 1.1 का question number 1 एंड 2। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे इसका, इस एक्सरसाइज का question number third and fourth. So हमारे चैनल के साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। Thanks for watching.